Hello everyone, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Yash ITI technical classes में। स्टूडेंट, बहुत सारे सवाल रहते हैं आप लोगों के मन में कि आईटीआई का फुल फॉर्म क्या होता है, आईटीआई करने का क्या लाभ है, आईटीआई करने से किन किन क्षेत्र में आपको नौकरियां मिल सकती हैं, आखिर हम आईटीआई क्यों करें। तो आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में आईटीआई से संबंधित पूरी जानकारी के बारे में। तो आज मैं इस वीडियो में आईटीआई से जितनी भी संबंधित जानकारी है मैं पूरा कंप्लीट बताऊंगा, तो आप लोग एंड तक बने रहिए वीडियो में। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं कि आईटीआई का पूरा नाम क्या होता है। तो आईटीआई का पूरा नाम होता है इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, यानी आईटीआई के अंदर जो इंडस्ट्रीज यानी औद्योगिक में बहुत सारे काम होते हैं, उन काम को करने के लिए एक अच्छे स्किल्ड कंप्लीटली एक वर्कर की ज़रूरत होती है। तो उस ऐसे ही वर्कर को हम लोग आईटीआई के अंदर एक प्रशिक्षण देते हैं, जिसमें उनके अंदर स्किल डेवलप किया जाता है कि ताकि अच्छे से वो किसी भी कंपनी में जाते हैं या किसी भी गवर्नमेंट सेक्टर में अगर वो जॉब करते हैं तो उनको काम का अच्छे से ज्ञान होना चाहिए, उनके अंदर स्किल होना चाहिए, उसके अंदर एक आत्मविश्वास होना चाहिए कि हाँ मैं इस काम को अच्छे से डील कर लूँगा। तो अगला सवाल है कि आईटीआई करने से क्या फ़ायदा है। तो आईटीआई अगर आप करते हैं तो भविष्य में आप किसी भी गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब कर सकते हैं या आप प्राइवेट सेक्टर में भी जॉब कर सकते हैं। बहुत सारी कंपनियां हैं, जैसे लावा कंपनी हो गई, सैमसंग कंपनी हो गई, टाटा कंपनी हो गई, या कोई भी कंपनी है। अगर आप इलेक्ट्रिशियन ट्रेड से अगर आप आईटीआई करते हैं तो आपको विद्युत के बारे में, विद्युत से संबंधित जितना भी काम है A to Z सारे कामों की जानकारी आपको हो जाएगी। किसी भी कंपनी में अगर आप जाते हैं तो अच्छे से इलेक्ट्रिकल से संबंधित जितने भी कार्य हैं उसको अच्छे से आप डील कर पाएंगे। वहीं फीटर की बात करें तो फीटर में भी आप जो भी फीटर से संबंधित काम है, जो भी आप फिटिंग करते हैं, मैकेनिकल से संबंधित जो भी काम है आप A to Z कर पाएंगे। वहीं वेल्डर हो गया, टर्नर हो गया, कोपा हो गया, या मोटर मैकेनिक हो गया, डीजल मैकेनिक हो गया, ट्रैक्टर मैकेनिक हो गया, तो बहुत सारी ट्रेडें हैं और हर हर काम से संबंधित सारा जितना भी इंडस्ट्रीज में काम होता है, हर उसको अलग अलग ट्रेड में बांट करके स्किल दिया जाता है, अच्छी खासी ट्रेनिंग दी जाती है ताकि जो भी स्टूडेंट है वो परिपक्व हो जाए और किसी भी इंडस्ट्रीज़ में एक अच्छा कार्य करने के योग्य बन जाए। तो गवर्नमेंट सेक्टर में कौन कौन से ऐसे सेक्टर हैं जहां आप आईटीआई करने के बाद जॉब पा सकते हैं? तो आपका रेलवे हो गया, बेल हो गया, सेल हो गया, गेल हो गया, डीआरडीओ हो गया, बार्क हो गया, एनबीएस हो गया, यूपीपीसीएल हो गया, और यूपीपीसीएल तो हो गया, UPPCL TG2, UP Arminal TG2, और आपका बिहार में होता है BSPHCL। यानी बहुत सारी ऐसी गवर्नमेंट सेक्टर है जिसमें आप अच्छी खासी सैलरी पे आप आईटीआई करने के बाद भी जॉब पा सकते हैं। तो आईटीआई करने का बहुत ही लाभ है। वहीं एजुकेशन के क्षेत्र में बात करें तो आईटीआई करने के बाद आप कौन कौन सी पढ़ाई कर सकते हैं? तो आप आईटीआई करने के बाद, वैसे तो आईटीआई 10 पास करने के बाद आप कर सकते हैं। बहुत सारे कुछ कोर्स हैं, जैसे 6 ईयर का कोर्स है तो 8 पास होने पे भी आप कर सकते हैं। 1 ईयर का भी कोर्स होता है तो आप 8 पास पे भी कर सकते हैं। लेकिन बहुत सारे कोर्स हैं, मैक्सिमम जो कोर्स हैं वो 10 पास के बाद ही आप आईटीआई करने के योग्य बनते हैं। आप 10 पास करिए और आईटीआई में आप एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है या एंट्रेंस जो फॉर्म आता है अप्लाई करने के लिए आईटीआई के लिए, उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप मेरिट बेसिस पे सिलेक्शन होता है तो आपका मेरिट अगर रहेगा तो आप सेलेक्ट हो जाएंगे। और मान लीजिए अगर एग्ज़ाम होता है तो एग्ज़ाम पे भी मेरिट बनता है तो उससे भी आपका सिलेक्शन होता है। तो ये तो प्रक्रिया है सिलेक्शन का। तो आईटीआई करने के बाद आप एजुकेशन के क्षेत्र में आप CITS कर सकते हैं। CITS करने का जो लाभ है, आप किसी भी government sector, government ITI college जो होता है उसमें आप क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर के पद पे आपकी बहाली होती है। अगर मान लीजिए अगर आपको गवर्नमेंट सेक्टर में अगर जॉब नहीं मिल रहा है क्राफ्ट इंस्ट्रक्टर के लिए, तो आप किसी भी प्राइवेट जो आईटीआई कॉलेज है उसमें भी आप पढ़ा सकते हैं। और आगे चल के आप अगर चाहते हैं कि पॉलिटेक्निक करें तो आईटीआई करने के बाद आपको पॉलिटेक्निक करने का भी मौका मिलता है। तो पॉलिटेक्निक यदि आप करते हैं आईटीआई करने के बाद तो आपको 1 साल का छूट मिल जाता है। वैसे तो पॉलिटेक्निक जो होता है 3 साल का होता है, 3 ईयर डिप्लोमा कोर्स होता है। बहुत सारे ट्रेड में होता है, जैसे इलेक्ट्रिकल हो गया, मैकेनिकल हो गया, इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, सिविल हो गया, आपका कंप्यूटर साइंस हो गया, तो बहुत सारे ट्रेड में पॉलिटेक्निक कराए जाते हैं। तो यदि आप आईटीआई करते हैं तो आपको 1 साल की छूट दी जाती है, 1 साल की वरीयता दी जाती है। तो आईटीआई करने के बाद आप पॉलिटेक्निक अगर करना चाहते हैं तो 2 साल में ही आपका पॉलिटेक्निक पूरा हो जाएगा। तो ये बहुत सारी आईटीआई करने के बाद आपको बेनिफिट मिलती हैं। तो यदि आपके मन में भी चल रहा है कि मैं क्या करूं, तो यदि आप 10 पास कर चुके हैं तो मैं कहूँगा कि आईटीआई भी आप कर सकते हैं। आईटीआई करने से भी आपके बहुत सारे सेक्टर खुले हुए हैं, बहुत सारे दरवाजे खुले हुए हैं। आप चाहे तो आगे चल के एजुकेशन में भी आप हाथ आजमा सकते हैं, आप आगे पढ़ाई भी कर सकते हैं। नहीं तो बहुत सारे जॉब मिलेंगे, गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब मिलेगा, प्राइवेट सेक्टर में जॉब मिलेगा। और सबसे बड़ी खासियत ये होती है, अगर प्राइवेट सेक्टर में भी जॉब नहीं मिलता है और गवर्नमेंट सेक्टर में भी जॉब नहीं मिलता है, तो आप आईटीआई करने के बाद स्वरोजगार खोल सकते हैं। यानी स्वरोजगार मतलब खुद का रोज़गार कर सकते हैं। अगर आप इलेक्ट्रिकल से संबंधित अगर आपको नॉलेज है, आप इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से आईटीआई किए हैं तो मोटर बाइंडिंग कर सकते हैं आप, या कोई भी काम इलेक्ट्रिकल से संबंधित A to Z कर सकते हैं। आप हाउस वायरिंग भी कर सकते हैं। वेल्डिंग से अगर वेल्डर हैं, आप वेल्डर ट्रेड से आईटीआई किए हैं तो वेल्डिंग करने का अच्छा खासा भी नॉलेज होता है। तो अपना खुद का रोज़गार करने का मतलब खुद का रोज़गार आप कर सकते हैं। आप आईटीआई करने के बाद आपको ये नहीं सोचना है कि मैं क्या करूं क्या नहीं करूं, वो उतना आपके अंदर डेवलपमेंट हो जाता है कि आप कोई भी काम कर सकते हैं, किसी भी सेक्टर में आप काम कर सकते हैं, खुद का रोज़गार भी कर सकते हैं। तो मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो में जितनी भी बात मैंने आप लोगों को बताई, आप लोगों को काफ़ी अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। तो यदि आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा और शेयर ज़रूर करिएगा, क्योंकि इस समय आईटीआई का एडमिशन का फॉर्म धीरे धीरे हर स्टेट में आ रहा है। तो इसको शेयर करिए ताकि जो भी नए स्टूडेंट हैं, जो 10 पास कर चुके हैं या इंटरमीडिएट पास कर चुके हैं, अगर वो सोच रहे हैं कि हम आईटीआई करें तो उनके लिए लाभकारी होगा वीडियो। तो आशा करता हूँ आप लोग शेयर ज़रूर करेंगे। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करिएगा।